इस एपिसोड की शुरुआत में हम शिंजन का असिस्टेंट किन को देखते हैं, जो ऑफिस में काम कर रहा होता है। तभी वह एक एम्प्लॉय आकर किन से पूछती है, तुम क्यों नहीं जा रहे हो? आज मैंग की बर्थडे है। तभी किन कहता है, मिस्टर शेंजन मीटिंग में गए हैं तो वो यहाँ नहीं है, इसीलिए ऑफिस का सारा काम मुझे संभालना है। तभी वो एम्प्लॉय वहाँ से जाने लगती है। इसके जाने के बाद किन उसका रिंग को देखकर सैड होता है और वो उसका गर्लफ्रेंड मैंग को मैसेज कर कर विश करने के लिए जाता है, लेकिन वो नहीं करता है। इसके बाद हम होटल का सीन को देखते हैं, जहाँ पर शेंजन और होंग का मीटिंग खत्म होकर वहाँ से जाने लगते हैं। इसके बाद शेंजन क्षीमू से कहता है, मैं ड्रंक हूँ तो तुम कार ड्राइव करो। क्षीमू कहती है, मुझे उतना कार ड्राइव करना नहीं आती है। फिर भी वो शिंजन का कहने पर कार ड्राइव करने के लिए मान जाती है। थोड़ी आगे जाने के बाद क्षीमू कार को रोकती है। इसे देखकर शिंजन, तुम क्यों कार को रोक रही हो? कहकर पूछता है। क्षीमू जिन को दिखाकर जिन भी हमारे साथ आने वाली है कहती है। इसके बाद जिन भी कार के अंदर बैठती है। इसके बाद क्षीमू कार को चलाने लगती है, लेकिन वो यहीं पर कार चलाते हुए एक्सीडेंट करती है, लेकिन शिंजन कार को संभाल लेता है और वो क्षीमू से पूछता है, तुमने कहा था तुम्हें फोर इयर्स का ड्राइविंग एक्सपीरियंस है, लेकिन ऐसे कैसे कार चला सकते हो? क्षीमू कहती है, मैं डेली कार नहीं चलाती हूँ। और उसे यहीं पर वॉमिट आती है और वो वहाँ से बाहर जाती है। जिन भी क्षीमू के पीछे जाती है और वो उसे संभालने लगती है। तभी शिंजन वहाँ आकर क्षीमू को पानी देता है और वो कहता है, इसका मतलब तुम्हें ड्राइविंग करने का एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन तुम्हारे रेज्यूम में फोर इयर्स का ड्राइविंग एक्सपीरियंस लिखा है। क्षीमू कहती है, मुझे लगा मैं वीडियो एडिटर जॉब के लिए अप्लाई कर रही हूँ तो इसके बारे में कोई नहीं पूछेंगे, इसीलिए मैंने इसे लिखा था। तभी क्षीमू अपने आप से पूछने लगती है, लेकिन शिंजन को मेरी रेज्यूम के बारे में कैसे पता? इसके बाद शिंजन दोनों को कार में जाकर बैठने के लिए कहता है और वो किन को कॉल कर कर वहाँ आने के लिए कहता है। फिर हम जिन और क्षीमू को कार के अंदर बातें करते हुए देखते हैं, जहाँ पर जिन क्षीमू से कहती है, शिंजन कितना रिच है, क्या तुम्हें इसके बारे में कोई थॉट्स नहीं है? तभी क्षीमू कहती है, मैं एक ऑर्डिनरी लड़की हूँ, मुझे कोई रिच गाय से शादी नहीं करनी है और ये मेरा सपना भी नहीं है। और तो और सिंजन को देखकर ऐसा नहीं लगता है कि वो रिच फैमिली से है। तभी जिन कहती है, तुम्हें पता है उसका ग्रैंडपा कौन है? तुम आज इंटरव्यू के लिए गई थी ना कैंडी वेबसाइट, वो सिंजन का ग्रैंडपा के कंपनी के अंडर है। तभी उसे पता चलता है कि इंटरव्यूअर उसे क्यों ऐसे बकवास सवाल पूछ रही थी और शिंजन को उसकी रेजिम के बारे में कैसे पता चला, ये सब भी क्षीमू को पता चली जाती है। इन सब को सोचकर क्षीमू को शिंजन के ऊपर गुस्सा आ जाती है। फिर वह किन आता है और वो उन्हें घर तक ड्रॉप करता है। घर पहुंचने के बाद क्षीमू अपने आप से कहती है, अच्छा हुआ मैंने उस वक्त डांस नहीं किया था। फिर हम शिंजन को देखते हैं जिसे डानिका कहती है, स्ट्रिम्प एंटरटेनमेंट आपके और क्षीमू की न्यू पोस्ट को डाल चुकी है, जहां पर आप क्षीमू को सीट बेल्ट पहना रहे हो। तभी शिंजन कहता है, अगर ऐसा ही चल रहा है तो थ्री मंथ्स में ब्रेकअप करने में मुश्किल हो जाएगा। और वो डानिका से आज के आर्टिकल के बारे में पूछता है, जहां पर डानिका कहती है, आज के आर्टिकल में क्षीमू प्रेग्नेंट है कहकर लिखा है। तभी शिंजन फ़ोन को चेक करने लगता है, जहां पर वो कल रात का फोटोज़ को देखता है। उसे देखकर शिंजन डानिका से उन्हें कांटेक्ट कर कर ये फ़ोटो को डिलीट करने के लिए कहो कहता है और वो कहने लगता है, हमारा स्टन टेक कंपनी के लिए मैं एक इनोसेंट गर्ल का इमेज खराब करना नहीं चाहता हूँ। फिर हम क्षीमू को देखते हैं जो मोबाइल में शिंजन का डिटेल्स को देख रही होती है और वो कहती है, मुझे पता है शिंजन मुझे डांस करवाना चाहता था। तभी वो उसके आर्टिकल को देखती है। उसे देखते ही क्षीमू को गुस्सा आ जाती है और वो शिंजन से बात करने के लिए जाती है। तभी शिंजन भी क्षीमू से बात करने के लिए आ रहा होता है। यहीं पर दोनों आपस में टकरा जाते हैं। तभी क्षीमू आर्टिकल को दिखाकर शिंजन से ये सब क्या हो रहा है कहकर पूछती है और वो कहती है, मुझे अब पता चल चुका है ये सब तुम ही कर रहे हो, और तो और तुम मुझे सीक्रेटली कैंडी कंपनी तक फॉलो भी किए थे और उन लोगों से मुझे डांस करवाना चाहते थे और तुमने ही कहा होगा कि मुझे हायर मत करो। और वो कहती है, पहले तुम मुझे घर में लॉक किए हो और अब ये फेक प्रेगनेंसी का न्यूज़ को फैला रहे हो। मुझे पता है तुम ये सब तुम्हारे कंपनी के लिए कर रहे हो। तभी शिंजन कहता है, तुम्हारे पास ये सब कहने के लिए क्या एविडेंस है? तभी क्षिमू कहती है, मुझे एक कॉन्ट्रैक्ट नहीं चाहिए, मैं कल ही इस घर से जा रही हूँ। अगर तुम मुझे रोकने की कोशिश करोगे तो मैं पुलिस को कंप्लेंट कर दूंगी। अगर तुम मुझे शू करोगे तो कोई बात नहीं, मैं ये सब से थक चुकी हूँ, कहकर रूम के ओर जाने लगती है। क्षीमू की बात को सुनकर शिंजन सैड होता है। इसके बाद क्षीमू रूम में जाकर जिन को कॉल कर कर उसे आर्टिकल के बारे में बताने लगती है। तभी जिन कहती है, क्या तुम्हें लगता है शिंजन को इस आर्टिकल को स्प्रेड कर कर उसका कंपनी का रेपुटेशन बढ़ेगा? और तुम अब क्या कह रहे हो? तुम अब न्यूज़ को देखो। तभी क्षीमू न्यूज़ को देखने लगती है, जहाँ पर वो आर्टिकल पब्लिश किए हुए एक रिपोर्टर उसका गलती को मान लेता है। ये सब को देखकर क्षीमू सैड फील करती है क्योंकि वो शिंजन को डांटती थी। फिर हम शिंजन को देखते हैं जो एक ड्राइंग बुक को देखकर अपने पास्ट को याद करता है, जहाँ पर शिंजन का भाई एक घर के अंदर आग में फंसकर मर जाता है। यहीं पर शिंजन का पापा को शिंजन के ऊपर गुस्सा आ जाता है और वो अगले दिन शिंजन के हाथ से ड्राइंग बुक को फेंक कर शिंजन के ऊपर चिल्लाते हुए कहते हैं, तुमने हमें क्यों नहीं बताया था कि वो तुम्हारा भाई है? तभी शिंजन का माँ कहती है, आप उससे ऐसे बात मत करें क्योंकि आपके पास कोई एविडेंस नहीं है, तो आप शिंजन के ऊपर ब्लेम मत करो। तभी पापा कहते हैं, मेरे पास एविडेंस नहीं है लेकिन दिल है जो इसके पास नहीं है। ये सबको याद कर कर शिंजन सैड होता है और वो टी नाइन रोबोट के पास जाकर डानिका से कहता है, तुम इस टी नाइन रोबोट के अंदर सब सिस्टम एक्टिवेट कर दो, इसकी वजह से ये एक नॉर्मल पर्सन के जैसे जी सके। इसके बाद धानिका शिंजन से पूछती है, अब आपके और क्षीमू के थ्री मंथ्स का कॉन्ट्रैक्ट कैसे चल रहा है? शिंजन कहता है, मैं कॉन्ट्रैक्ट को एंड करना चाहता हूँ, तो मैं इसके लिए कुछ पेपर्स को भी रेडी कर चुका हूँ, बस क्षीमू का साइन करने के लिए इंतज़ार कर रहा हूँ। फिर शिंजन टी नाइन रोबोट को कपड़े पहनाता है और वो कहता है, आज से तुम्हारे नाम स्टारलाइट है और तुम मुझे बाई कहो, क्योंकि आज से हम फैमिली मेंबर्स हैं और तुम हमारे फैमिली मेंबर हो और तुम्हें हमारे फैमिली मेंबर्स के बारे में जानना पड़ेगा। इसके बाद शिंजन वहाँ से क्षीमू के पास जाता है, जहाँ पर क्षीमू शिंजन को एक एप्पल देकर माफ़ी मांगती है। तभी शिंजन कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेशन लेटर को देकर, तुम्हारे लिए मैं एक नया फ्लैट को परचेज कर चुका हूँ, तो तुम वहाँ जा सकते हो, आज से हमारा कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो चुका है, कहकर वहाँ से जाता है। इसके बाद शिंजन अप, अपने रूम में जाकर क्षीमू की डांस का वीडियो को देखकर मुस्कुरा रहा होता है। दूसरी तरफ क्षीमू वॉशरूम में हैंड वॉश कर रही होती है, तभी वहाँ स्टारलाइट आता है। इसे देखकर क्षीमू डर जाती है और वो चिल्लाने लगती है। क्षीमू की चिल्लाते हुए आवाज़ को सुनकर शिंजन रूम से बाहर आता है। तभी आगे से क्षीमू चिल्लाते हुए भाग कर आ रही होती है। तभी उसके पैर फिसल कर शिंजन के ऊपर गिर जाती है। यहीं पर शिंजन एक पॉट के ऊपर गिरता है। इसकी वजह से शिंजन का कमर से खून आता है। तभी शिंजन क्षीमू को उसके ऊपर से उठने के लिए कहता है और वो पूछता है, तुम क्यों चिल्ला रही थी? तभी क्षीमू वॉशरूम में एक आदमी आया था, इसीलिए। तभी वह स्टारलाइट आता है और उस शिंजन को, बाई मेरे सोने का टाइम हो रहा है तो मैं रूम ढूंढ रहा था। तभी शिंजन उसे ऊपर जाने के लिए कहता है। तभी क्षीमू शिंजन से कहती है, ए, ए वही रोबोट है ना? तभी शिंजन वहाँ से जाने लगता है। तभी क्षीमू पॉट के ऊपर खून को देखती है। फिर हम शिंजन को देखते हैं जो उसका रूम में आता है और वो नहाने के लिए बाथरूम ओपन करता है, लेकिन वहाँ ऑलरेडी स्टारलाइट होता है। इसे देखकर शिंजन रूम का दरवाज़ा ओपन करता है। तभी वहाँ क्षीमू बैंडेज लेकर आती है और वो शिंजन को बैंडेज लगाने लगती है। तभी शिंजन पूछता है, क्या तुम मेडिकल स्टूडेंट हो? तभी क्षीमू नहीं कहती है, लेकिन मुझे एक्सपीरियंस है।
तभी शिंजन पूछता है, तो तुम इसीलिए candy classical Chinese channel join करना चाहती थी, लेकिन तुम्हें एडिटिंग करने के लिए मिला। तभी क्षीमू तुम्हें ये सब कैसे पता चला कहकर पूछने लगती है और वो कहती है, मुझे इस काम में कोई टेंशन नहीं है क्योंकि मैं मेरे प्रिंस चार्मिंग को देख सकती हूँ ना। तभी शिंजन वो प्रिंस चार्मिंग कौन है कहकर पूछता है। क्षोमी कहती है लिन हांग, और वो लिन हांग का तारीफ करने लगती है और वो कहती है लिन हांग थोड़ा टी नाइन रोबोट जैसे दिखता है। तभी शिंजन तुम्हारे मतलब स्टारलाइट के जैसे दिखता है। क्षीमू हाँ कहती है और वो स्टारलाइट कहाँ है कहकर पूछने लगती है। तभी शिंजन स्टारलाइट शावर लेने के लिए गया है कहता है। तभी क्षीमू क्या रोबोट नहाता है, इसके वजह से शॉर्ट सर्किट तो नहीं होता है ना? तभी शिंजन ऐसा कुछ नहीं होता है, मैंने उसे नॉर्मल पर्सन जैसे बना चुका हूँ ताकि वो मेरे साथ हमेशा के लिए रह पाएगा। तभी क्षीमू बताती है, मैं इस रोबोट के बारे में किसी को भी नहीं कहूँगी। तभी शिंजन को किन का कॉल आता है। तभी क्षीमू शिंजन का मोबाइल देखती है जहाँ पर उसकी डांस वीडियो होता है और वो शिंजन से उसे डिलीट करने के लिए कहती है, लेकिन शिंजन डिलीट नहीं करता है। यहीं पर क्षीमू फिर से शिंजन के ऊपर गिर जाती है और वो शिंजन के हाथ से मोबाइल को छीनने के लिए कोशिश करती है। तभी शिंजन मुझे पेन हो रहा है कहता है। तभी वहाँ स्टारलाइट आता है और वो शिंजन से क्या क्षीमू तुम्हें बुलिंग कर रही है कहकर पूछता है। तभी क्षीमू शिंजन के ऊपर से उठती है और वो स्टारलाइट से मैं बस तुम्हारे भाई के साथ खेल रही थी कहती है। तभी शिंजन भी उसका रूम से बाहर आकर सोने के लिए जाता है। यहीं पर क्षीमू तुम स्टारलाइट के साथ क्यों नहीं सोते हो कहकर पूछती है। तभी शिंजन मजाक करने लगता है और वो कहता है, मैं इसके बाद तुम्हारे साथ सो जाऊंगा। इसे सुनकर क्षीमू को गुस्सा आ जाती है। यहीं पर Episode 3 खत्म होता है।